दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर। जहां दोस्तों रॉकिंग स्टार यश की फिल्म KGF Chapter 2 अपने पहले दिन यानी कि ओपनिंग डे पर बाहुबली 2 और ट्रिपल आर से भले ही पीछे रह गई हो, लेकिन फिल्म की चौथे दिन की कमाई ने ट्रिपल आर और बाहुबली 2 दोनों फिल्मों को पानी भरवा दिया है और KGF Chapter 2 सिर्फ चार दिनों में नंबर वन की गद्दी पर आकर बैठ गई है। दोस्तों अब यह कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि फिल्म KGF Chapter 2 का अपने लाइफ टाइम में 2000 करोड़ से भी ज्यादा का Box Office collection होने वाला है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि आमिर खान की फिल्म दंगल ने चाइना में ताबड़तोड़ कमाई करके पूरे वर्ल्ड में इक्कीस सौ पिछहत्तर करोड़ रुपए की कमाई की है और फिल्म इंडिया की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म है। अगर यहां पे मैं KGF Chapter 2 की बात करूं तो दोस्तों हिंदी में ही ये फिल्म ताबड़तोड़ कमाई कर रही है और मुझे लगता है कि ये सारे रिकॉर्ड्स टूटने वाले हैं। आप यकीन नहीं करेंगे कि फिल्म KGF Chapter 2 ने अपने पहले दो दिनों में सिर्फ हिंदी में 100 करोड़ रुपए के आंकड़े को पार कर लिया था, तो वहीं तीसरे दिन फिल्म का हिंदी में जो कलेक्शन है वो सैंतालीस करोड़ रुपए है और फिल्म का हिंदी में सिर्फ तीन दिनों में टोटल Box Office collection एक सौ अड़तालीस करोड़ रुपए हो गया है। वहीं चौथे दिन का कलेक्शन अगर मैं आपको बताऊं तो आप यकीन नहीं करेंगे। जहां दोस्तों आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलूं कि फिल्म का संडे का जो चौथे दिन का हिंदी में Box Office collection होने वाला है वो पचपन करोड़ रुपए से ज्यादा का होने वाला है, क्योंकि चौथे दिन की जो एडवांस बुकिंग है वो सैंतीस करोड़ रुपए की है सिर्फ हिंदी में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं KGF Chapter 2 के पूरे चार दिनों के Box Office collection के बारे में, हिंदी, तमिल, तेलुगु, इसके अलावा ओवरसीज से फिल्म ने अब तक टोटल कितनी कमाई कर ली है, मतलब चार दिनों में फिल्म का वर्ल्ड वाइड कितना Box Office collection हो चुका है, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में बात करेंगे। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप रॉकिंग स्टार यश को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक कर देना। दोस्तों अगर बात करें KGF Chapter 2 के Box Office collection की, तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि फिल्म को पूरे वर्ल्ड में लगभग ग्यारह हजार स्क्रीनों पर रिलीज किया गया था। दोस्तों वहीं फिल्म का जो पहले दिन का world wide box office collection था वो था एक सौ साठ करोड़ रुपए और फिल्म का दो दिनों का जो world wide box office collection था वो था दो सौ पिचासी करोड़ रुपए। वहीं अगर मैं सैटरडे की बात करूं तो दोस्तों फिल्म का जो नेट कलेक्शन हुआ है इंडिया में वो लगभग नब्बे करोड़ रुपए हुआ है। वहीं ग्रॉस कलेक्शन एक सौ पांच करोड़ रुपए हुआ है और फिल्म ने ओवरसीज से भी पंद्रह करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई की है। और फिल्म का टोटल तीसरे दिन का सैटरडे का जो Box Office collection है वो लगभग एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए के पार हो चुका है। वहीं दोस्तों अगर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करूं मैं तीन दिनों के, तो फिल्म चार सौ दस करोड़ रुपए कमा चुकी है अपने पहले तीन दिनों में। वहीं अगर दोस्तों बात करें संडे की, तो दोस्तों संडे में ही फिल्म लगभग हिंदी में पचपन करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करने वाली है। वहीं अगर मैं इंडिया की बात करूं तो इंडिया में फिल्म का जो कलेक्शन है वो लगभग एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए से ज्यादा का होने वाला है और वहीं ओवरसीज से भी फिल्म लगभग 30 करोड़ रुपए कमाने वाली है। तो कुल मिला के फिल्म का जो चार दिनों का world wide total box office collection है KGF Chapter 2 का, वो 560 करोड़ रुपए हो जाएगा और यहां पे आरआर और बाहुबली 2 दोनों फिल्में पीछे छूट जाएंगी। और यहां पर यह कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि फिल्म का लाइफ टाइम में कलेक्शन 2000 करोड़ रुपए के भी पार जाने वाला है। तो दोस्तों आपको इसमें क्या है कहना, आपकी इसमें क्या है राय, कमेंट में जरूर बताइएगा।